मुंबई में होने वाली विपक्षी गठबंधन की बैठक से पहले छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने विपक्षी गठबंधन INDIA की अगली बैठक से बड़ा बयान दिया है। ये पूछे जाने पर कि क्या 2024 के लोकसभा चुनाव में Rahul gandhi विपक्ष की तरफ से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को चुनौती देंगे, छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री ने कहा, राहुल जी जो पहले थे वही आज हैं, जनता ने अब जाना है। सबसे बड़ी बात है कि Rahul gandhi की लोकप्रियता से बीजेपी घबराई हुई है, इसलिए उनकी सदस्यता रद्द करवाई, बंगला खाली करवाया। घबराहट बहुत ज़्यादा है। उन्होंने ये भी कहा, कांग्रेसी नेता होने के नाते मैं कहूँगा कि राहुल जी प्रधानमंत्री पद का चेहरा हो। उन्होंने दावा किया है कि INDIA गठबंधन बनने के बाद से भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से घबरा गई है। सीएम बघेल का ये भी कहना था कि वो कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी को संसद में देखना चाहते हैं। विपक्षी गठबंधन INDIA के घटक दलों के बीच कुछ राज्यों में मतभेद से जुड़े सवाल पर उन्होंने कहा कि कांग्रेस के बड़े नेता ऐसे मुद्दों का सामना करेंगे। उन्होंने कहा, आज सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये है कि उन लोगों को सत्ता से बाहर किया जाए जो तानाशाही कर रहे हैं। दिल्ली से देर शाम रायपुर पहुंचे मुख्यमंत्री बघेल ने एक बार फिर केंद्रीय जांच एजेंसियों पर निशाना साधा। सीएम ने कहा कि अभी ईडी की कार्रवाई चल रही है और IT वाले तैयार बैठे हैं। 200 अधिकारी की टीम जल्द ही छत्तीसगढ़ पहुंचने वाली है।